नमस्कार, मैं अंसारी सर, ANSARI INSTITUTE की तरफ से आप सभी का स्वागत करता हूं। आज का वीडियो खास तौर से इग्नू के छात्रों के लिए है, खास तौर से IGNOU Kolkata Regional Centre के छात्रों के लिए है। IGNOU Kolkata रीजनल के रीजनल सेंटर के छात्रों के लिए सूचना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। IGNOU Regional Centre Kolkata ने अपने छात्रों के कुछ स्टडी सेंटर को चेंज किया है। अब उनका जो नया स्टडी सेंटर है वहीं से उनको तमाम सर्विसेज मिलेंगी जो कि स्टडी सेंटर से सुविधाएं मिला करती हैं। ख़ास तौर से छात्र जब अपना असाइनमेंट जमा देना चाहते हैं तो उनको अपने स्टडी सेंटर में जाना पड़ता है। तो इग्नू ने किन किन स्टडी सेंटर को चेंज किया है, कौन सा ओल्ड स्टडी सेंटर था और कौन सा नया स्टडी सेंटर है, उसका एक लिस्ट पीछे पैनल में मैं आपको दिखाने जा रहा हूं। आप ध्यान से इसको देखिए और इसके बाद जो भी आपको अपना असाइनमेंट या कोई और कंसर्न जो कि स्टडी सेंटर से संबंधित है, आप अपने नए स्टडी सेंटर को संपर्क कीजिएगा। मैं आपको, आपको दिखा रहा हूं पैनल में, ध्यान से देखिए। ये देखिए इग्नू का एक स्टडी सेंटर जिसका कोड 2801, ये ईश्वर चंद्र पाठा भवन बहुत पुराना स्टडी सेंटर हुआ करता था। अब उस ओल्ड स्टडी सेंटर को चेंज करके इग्नू ने विद्यासागर कॉलेज फॉर वोमेन, ये कलकत्ता में ही है। फिलहाल यहाँ के, यहाँ पर उसका एड्रेस नहीं दिया गया है। न्यू स्टडी सेंटर का कोड दिया गया है, आप गूगल के मार्फत से इस नए एड्रेस को प्राप्त कर सकते हैं। अर्थात Ishwar Chandra Patha Bhavan, PIMT Kolkata, International Institute of Hotel Management, यानी कि ये तीन जो पहले ओल्ड ये तीन स्टडी सेंटर थे, उन तीनों को एक नए स्टडी सेंटर में कन्वर्ट कर दिया गया है या उसके लिए एक नया स्टडी सेंटर कर दिया गया है जो कि Vidyasagar college for women Kolkata के नाम से जाना जा रहा है। इसका पता एड्रेस आप अपने गूगल में खोज सकते हैं। उसके बाद देखिए एक रेलवे टेक्निकल स्कूल काचरापाड़ा, ये काचरापाड़ा में एक बहुत ही प्रसिद्ध स्टडी सेंटर हुआ करता था। बहुत सालों से स्टडी, इस स्टडी सेंटर ने छात्रों को अपनी सेवाएं दी थी। अब उसके बदले जो नया स्टडी सेंटर आपका हुआ है Rishi Bankim Chandra college for the women, ये नैहट्टी में है, तो आप इसको देख सकते हैं। इसके अलावा मैं पीछे और स्क्रॉल करके आपको दिखा रहा हूँ। देखिए एक पुराना स्टडी सेंटर जो काफ़ी फेमस था, काफ़ी लंबे समय तक, समय तक इस स्टडी सेंटर ने छात्रों को अपनी सेवा दी है। आप देख सकते हैं ये जो पुराना स्टडी सेंटर अश्वनी दत्ता जो मेमोरियल पार्क सर्कस में हुआ करता था, वह स्टडी सेंटर भी चेंज हो चुका है और उसका नया जो स्टडी सेंटर हुआ है मुरलीधर गर्ल्स कॉलेज कोलकाता में है। इसके अलावा जवाहरलाल नेहरू विद्यापीठ जो कि खिदिरपुर में हुआ करता था, और इसके अलावा दरबार महिला समन्वय कमेटी ये भी कोलकाता में हुआ करता था। ये तीन स्टडी सेंटर के बदले एक नया स्टडी सेंटर बन चुका है मुरलीधर गर्ल्स कॉलेज, जिसका कोड यहाँ पे ऐसे मेंशन किया हुआ, आप इसको देखकर समझ जाइएगा। उसी प्रकार कुछ और जो हैं मैं आपको दिखाए जा रहा हूँ। आप देखिए, प्रबुद्ध भारती शिशु तीर्थ खड़गपुर का ये कोई स्टडी सेंटर था। ये तीन स्टडी सेंटर जिनका कोड लगातार दिया हुआ, प्रबुद्ध भारती, तरुण संघ, आई केयर हल्दिया, ये तीन स्टडी सेंटर के बदले एक नया स्टडी सेंटर बन चुका है। वह स्टडी सेंटर है मिदनापुर कॉलेज, जिसका कोड है 2813। अर्थात आप जो भी असाइनमेंट वगैरह जमा करने जाइएगा, अगर ऑफलाइन असाइनमेंट जमा होता है तो इन तीन कॉलेजों के जो छात्र हैं, ये जो स्टडी सेंटर के छात्र हैं, उनको मिदनापुर कॉलेज में, में जाना पड़ेगा। इसके अलावा और भी देख सकते हैं आप, ये रूरल डेवलपमेंट सोसाइटी बांकुड़ा और दुर्गापुर सोसाइटी ऑफ मैनेजमेंट के दो पुराने स्टडी सेंटर हुआ करते थे। इनका जो नया स्टडी सेंटर हुआ है बनवारी लाल भलोटिया कॉलेज आसनसोल में हुआ है। तो आप अपने नए स्टडी सेंटर को आराम से देख लीजिए ताकि आपको कोई परेशानी का सामना ना करना पड़े। अब मैं ख़ास तौर से हावड़ा का एक बहुत ही फेमस स्टडी सेंटर 2840D Shri Jain Vidyalaya, पहले हावड़ा का यह अपने आप में एकमात्र स्टडी सेंटर जो कि काफ़ी प्रसिद्ध था, उसने बहुत सारे छात्रों को बहुत लंबे समय तक सेवा दिया है। मैं आपको दिखा दूं, जैन विद्यालय, श्री जैन विद्यालय हावड़ा, यह स्टडी सेंटर भी चेंज हो चुका है। यह स्टडी सेंटर चेंज होकर इसका जो नया कॉलेज बना है प्रभु, प्रभु जगत बंधु कॉलेज, ये जहाँ तक मेरी जानकारी है ये आंदुल में है। आप अपने नए स्टडी सेंटर को देख लीजिएगा और यहीं पर आपको अपना असाइनमेंट, अगर असाइनमेंट ऑफलाइन मोड में जमा होता है तो आपको अपने इस, इसी नए स्टडी सेंटर में जमा करना पड़ेगा। इसके अलावा Indian Institute of Psychometry Kolkata, NIP Bangur, इसका जो नया स्टडी सेंटर है ये भैरव गांगुली जो कि बेलघोरिया में है, कलकत्ता के बेलघोरिया बोल के जगह में भैरव गांगुली ये नया स्टडी सेंटर है, इसको भी आप लोग ध्यान में रख लीजिए। इसके अलावा मैं और लिस्ट दिखा रहा हूँ। ये इसके अलावा एक इकरा एकेडमिक है, इसका भी जो स्टडी सेंटर चेंज होकर भैरव गांगुली में ही चला गया है। इसके अलावा डॉक्टर सुभाष मुखर्जी मेमोरियल कोलकाता में कोई स्टडी सेंटर था जो कि केपीसी मेडिकल कॉलेज जादवपुर में चला गया है। पांडुआ सुल्तानिया, हुगली डिस्ट्रिक्ट में पांडुआ सुल्तानिया हाई मदरसा एक काफ़ी प्रसिद्ध study centre हुआ करता था। इसके अलावा अध्यापक ज्योतिष चंद्र घोष, ये जो चुचुड़ा में एक हुगली के चुचुड़ा में एक स्टडी सेंटर हुआ करता था, उसके बदले कभी सुकांत महाविद्यालय भद्रेश्वर में जो ये तमाम जो हैं, जो पुराने जो दो पांडुआ और अध्यापक ज्योतिष चंद्र घोष बालिका विद्यालय के जो स्टडी सेंटर हैं, वह कभी सुकांत महाविद्यालय भद्रेश्वर में आ गए हैं। इसके अलावा आप देखते हैं जन शिक्षा संगठन पुरुलिया, अक्षरू राम मेमोरियल कॉलेज झालदा, ये तमाम जो स्टडी सेंटर हैं ये चेंज होकर पुरुलिया के एक नए स्टडी सेंटर में जो कि जेके कॉलेज के नाम से जाना जाता है, इसमें इसमें आ गया है। तो अर्थात मुझे लगता है कि ये जानकारी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आप क्योंकि आपके असाइनमेंट जमा करने का वक्त आ गया है। जो लोग भी असाइनमेंट जमा करना चाहते हैं, जो पुराने स्टडी सेंटर को अब में ना जाएं, आपको वो सेवाएं अब नए स्टडी सेंटर में मिलेगी। मुझे उम्मीद है कि आपको ये जानकारी काफ़ी पसंद आई होगी और इस तरह की जानकारी हम आपके समक्ष नियमित रूप से लाते रहेंगे। अगर आपको हमारा ये यूट्यूब का चैनल और ये यूट्यूब वीडियो पसंद आया तो आप हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि नियमित रूप से हम आपके लिए नई नई सूचनाएँ लेकर आपके समक्ष प्रस्तुत होते रहें। धन्यवाद, नमस्कार।